हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। और आईटीआई छात्रों के लिए बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है, या बोल सकते हैं गुड न्यूज़ है। तो इस वीडियो में बने हुए रहिएगा, मैं उसके बारे में बताऊंगा जो मैं अभी बोला हूँ गुड न्यूज़। तो एक लाइक अपने तरफ से कर दीजिएगा, अगर आप नए देख रहे होंगे वीडियो को तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। तो जैसा कि आज बहुत ही एक इम्पोर्टेंट इनॉग्रेशन करना था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 2025 तक इन्होंने आज स्टेटमेंट एक जारी किया है। 2025 तक देश के 25 से ज़्यादा शहरों में दौड़ेगी मेट्रो। और जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली में एक ड्राइवर लेस जो डीएमआरसी का एक मेट्रो था उनका उद्घाटन हुआ है। तो पहले मैं पढ़ के बता देता हूँ और ये किस तरह आईटी छात्रों के लिए गुड न्यूज़ है मैं आप लोग को डिटेल में समझाऊंगा। तो देख पा रहे होंगे न्यू दिल्ली यहाँ पे लिखा हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली मेट्रो की मजेंटा लाइन पर देश की पहली बिना ड्राइवर के चलने वाली ट्रेन सेवा के साथ एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर national common mobility card service शुरू करने के दौरान केंद्र सरकार के इस दिशा में में चल रहे प्रयासों की जानकारी दी है। तो जो आज दिल्ली मेट्रो का बिना ड्राइवर वाला ट्रेन था उसका आज उद्घाटन हुआ है मेजेंटा लाइन पे। चलिए नेक्स्ट मैं पढ़ता हूँ क्या लिखा गया आगे। प्रधानमंत्री मोदी ने आंकड़े के जरिए वर्ष 2014 के बाद से देश में तेज़ी से मेट्रो सेवाओं के विस्तार की जानकारी दी। उन्होंने देश की पहली मेट्रो सेवा शुरू करने का श्रेय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, साल 2014 में देश में सिर्फ 248 किलोमीटर मेट्रो लाइन्स ऑपरेशनल थी। आज से करीब तीन तीन गुनी यानी 700 किलोमीटर से ज़्यादा है। वर्ष 2025 तक हम इसका विस्तार 1700 किलोमीटर तक करने का प्रयास कर रहे हैं। मोदी ने बताया है कि 2014 में सिर्फ पाँच शहरों में मेट्रो मेट्रो रेल थी, आज 18 शहरों में मेट्रो रेल को सेवा है। वर्ष 2025 तक 25 से ज़्यादा शहरों तक मेट्रो सेवाओं का विस्तार करने जा रही है। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ आंकड़े नहीं है, ये करोड़ों भारतीयों के जीवन में आ रही ईज ऑफ लिविंग के प्रमाण है। ठीक है, तो जैसा कि मैं इसको शॉर्ट में बताऊं तो आज जो ड्राइवर लेस मेट्रो डीएमआरसी की तरफ से बनाया गया था उसका उद्घाटन किए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 11 बजे का प्रोग्राम था। तो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट दिया था, दिए हैं कि 2025 तक 25 से ज़्यादा शहरों में मेट्रो लाइन का विस्तार किया जाएगा। तो देखिए ये आईटी छात्रों के लिए कैसे गुड न्यूज़ हुआ मैं बता दूं। देखिए अभी आने वाले शहरों में अभी मेट्रो प्रोजेक्ट पे काम चल रहा है, जैसे कि कानपुर में हुआ उसके बाद आपका पटना में हुआ। तो इन सभी जगहों से तो बहाली देखने को मिलेगा ही मिलेगा मेंटेनर पोस्ट के लिए। और आने वाले दिनों में 2021, 22, 23, 24, 25 तक जो आपका 25 से ज़्यादा शहर में जो मेट्रो का निर्माण होने जा रहा है, बिल्कुल वहाँ से भी आपको मेंटेनर का पोस्ट, जेई का पोस्ट, असिस्टेंट इंजीनियर का पोस्ट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। अगर जो छात्र आईटी नहीं किए हैं तो उसको आईटीआई करवा दीजिए और आप लोग तैयारी कीजिएगा, बिल्कुल बहाली आएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आज के तरफ से जारी किया गया था। तो ये था आप लोग के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट। अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करके जाइएगा, चैनल पे न्यू देख रहे होंगे तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।